साल 1972 में एक यूरुग्वेयन प्लेन क्रैश करती है Andes माउंटेन में, जिसमें कुछ जवान लोग सवार थे जो कि अब एक ऐसी जगह फंस चुके थे जहां से बच निकलना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल था। बहुत ही खराब हालात, कड़कती ठंड, खाने पीने के थोड़े बहुत सामान और उससे भी कम उम्मीद में इन लोगों को सर्वाइव करने के लिए वो चीज़ करनी थी जो इन्हें अब तक खुद नहीं पता थी, जिसे एक्सप्लोर करती है ये मूवी, जो कि अवेलेबल है नेटफ्लिक्स पर, जिसके अल्ट्रा एच डी अकाउंट साढ़े छः सौ में आते हैं, मगर आप पा सकते हैं सिर्फ 215 में। कैसे, ये जानने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हमारे व्हाट्सएप नंबर पर तुरंत कॉन्टैक्ट कीजिए।
Subscribe कीजिए FeatFlix को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट मूवी अपडेट सबसे पहले देखने के लिए।
Society of the snow release हुई नेटफ्लिक्स पर 4 जनवरी 2024 को और ये रिलीज हुई इसकी original Spanish as well as dubbed English as well as dubbed Hindi languages में। इसका ऑफिशियल Hindi डब्ड ट्रेलर आप यहाँ आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। ये मूवी अब वोपिंग ढाई घंटे की है, बहुत ही स्लो पेस्ड है, तो आपको बहुत पेशेंस रखना होगा इस मूवी को देखने के लिए। तो जिंदा रहने के लिए आप क्या कर सकते हैं, कौन से हद तक जा सकते हैं या किस हद को पार कर सकते हैं, मूवी की स्टोरी इसी चीज पर फोकस करती है और ले जाती है हमें 1972 में, जहां रग्बी प्लेयर्स की एक टीम और कुछ बाकी पैसेंजर्स को इसी सवाल से जूझना पड़ता है जब उनकी फ्लाइट 571 क्रैश हो जाती है बहुत खराब वेदर के कारण Andes माउंटेन में। ये मूवी उन लोगों के एक्सट्रीम सर्वाइवल की कहानी है। एक्सट्रीम इसीलिए क्योंकि ये सच कहानी है और एक्सट्रीम इसीलिए भी क्योंकि जो आप देखेंगे मूवी में उससे आपके होश उड़ जाएंगे, जिसे एक्सप्लोर करती है ये मूवी जिसका नाम है society of the snow. First things first, ये मूवी उनके लिए बिल्कुल नहीं है जिनका दिल कमजोर है। ये मूवी उनके लिए बिल्कुल नहीं है जो खुद वो नहीं कर सकते सर्वाइव करने के लिए, जो कि इस मूवी में दिखाया गया है। फिर भी अगर आप किसी के सर्वाइवल की हद देखना चाहते हैं या फिर ये देखना चाहते हैं कि इंसान क्या क्या झेल सकता है, तो ये मूवी आपके लिए है। मूवी में सिर्फ क्रैश के बारे में नहीं, बट क्रैश की वजह से इंसानों पर जो फिजिकल और साइकोलॉजिकल असर होता है वो अच्छे से दिखाया गया है। मूवी में ये लोग जब भी कोई डिसीजन लेते हैं सर्वाइव करने के लिए, आप सोचने लगते हैं कि क्या ये सर्वाइव करेंगे। इस क्रैश में मोस्टली जितने भी लोग थे ज्यादातर यंग लोग थे, सब में जीने की चाहत थी और वो चाहत उनकी दर्दनाक कोशिशों में दिखाई भी देती है हमें। मूवी काफी अपफ्रंट है और बिना घुमाए फिराए हकीकत आपको दिखा देती है। बर्फ से भरी पहाड़ियों का नजारा डायरेक्टर ने खूबसूरती से और खतरनाक दोनों ही तरीके से पेश किया है। मूवी में काफी ऐसे शॉट्स हैं जहां स्टार्ट में पैनोरामिक व्यू में पूरी पहाड़ियों को दिखा दिया जाता है, क्लियरली स्टेटिंग के भाई यहाँ दूर दूर तक कुछ नहीं है। मूवी मेनली ये दिखाती है कि इन सर्वाइवर्स को सर्वाइव करने के लिए जो करना पड़ा वो इन्होंने किया, और आपसे भी यही पूछती है कि अगर आप उनकी जगह पर होते तो क्या ये नहीं करते, जिसे अनफॉर्चुनेटली आप देख नहीं पा रहे। मूवी में थोड़े अप्स एंड डाउन्स है, कहीं कहीं पर मूवी काफी इंटरेस्टिंग लगती है और कहीं कहीं पर बहुत स्लो हो जाती है, और ये स्लो मोमेंट्स वही मोमेंट्स होते हैं जहां सर्वाइवर्स को लगता है कि शायद ही वो बच पाएंगे। एक बात पर ध्यान दीजिएगा कि मूवी बहुत स्लो है और मेरे ख्याल से इंटेंशनली इसे ऐसा रखा गया है। आई I mean mean, आप बैठ कर ढाई घंटा आराम से देख नहीं सकते तो इमेजिन कीजिए ये लोग इतने दिनों तक इतने खतरनाक कंडीशन में सर्वाइव कैसे कर रहे थे। मूवी में बहुत ग्राफिक सीन्स है, आई I mean mean, उस तरीके के मार काट के सीन्स नहीं दिखाए गए हैं, मगर जो थोड़े बहुत हल्के फुल्के सीन्स दिखाए हैं उनको देखकर बस इमेजिन करना ही वो बहुत ग्राफिक लगता है। और क्योंकि ये मूवी रियल स्टोरी पर बेस्ड है तो ये और भी ग्राफिकल लगता है हमारे दिमाग के अंदर, क्योंकि एक पल के लिए अगर हम किसी ग्राफिकल मूवी को देखते हैं, उसमें मारकाट देखते हैं, तो हमें पता होता है कि ये फेक है। मगर इस मूवी में हमें पता है कि मारकाट नहीं दिखाया गया है, थोड़े सीन्स दिखाए गए हैं, लेकिन हमें पता है कि ये रियल है, ये ट्रुथ है, ये सच्ची स्टोरी पर बेस्ड है और इसी की वजह से हमें वो और ग्राफिक लगता है। ट्रस्ट मी, जब आप मूवी देखेंगे तो आप खुद इस चीज को फील करेंगे। एक चीज जो मुझे इस मूवी में खटकी कि एक ही ग्राफिक सीन है पूरे मूवी में, मतलब एक ही टॉपिक का सीन पूरे मूवी में दिखाया गया है। डायरेक्टर ने उस चीज पर कुछ ज्यादा ही फोकस कर दिया है। आई I mean mean, हर 10 से 15 मिनट के अंदर डायरेक्टर ने यह इंश्योर किया है कि उस ग्राफिक सीन को थोड़ा बहुत दिखा के ऑडियंस को डरा सके। आई I mean mean, इसके अलावा भी और भी बहुत सारी चीजें थी जो डायरेक्टर दिखा सकते थे, बट मुझे ऐसा लग रहा है कि वो ग्राफिक सीन डायरेक्टर को ज्यादा दिखाना था। यहीं पर मुझे मूवी थोड़ी सी खटकी और इसीलिए इन सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए मैं इस मूवी को रेट करूंगा अ सिक्स आउट ऑफ टेन। ध्यान में रखिए, मैंने इस मूवी को रेट किया है, मूवी के इंसिडेंट्स को रेट नहीं किया है। और मैं दिल से प्रे करूंगा कि जो इन लोगों के साथ में रियल लाइफ में हुआ वो किसी के साथ में भी ना हो। तो दोस्तों ये था हमारा रिव्यू नेटफ्लिक्स की मूवी Society Of The Snow का। अगर आपको हमारा ये मूवी रिव्यू पसंद आया है तो प्लीज इस वीडियो को थम्स अप देना बिल्कुल ना भूलें, चैनल को Subscribe करना ना भूलें और अपनी राय कमेंट में मेंशन करना बिल्कुल ना भूलें। अंत तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Stay safe.